चिकन की चटपती स्टार्टर की रेसिपी वो भी रेस्टरान स्टाइल तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्रिस्पी चिकन की रेसिपी जो बनाने में बहुत ही सिंपल है और फटा फट से बन भी जाती है तो रेसिपी को हम बनाएंगे आधा किलो बोनलेस चिकन के साथ मैंने लेक पीसिस के बोनलेस लिये हैं जो बड़े ही जूसी और टेंडर रहेंगे आप चाहें तो चिकन ब्रेस्ट पीस के बोनलेस भी ले सकते हैं तो इन्हे हम इस तरह से पतले लंबे पीसेज में काट कर रैडी रखते हैं. यह आदा किलो boneless chicken को हम बॉल में डाल लेंगे. चिकन को marinate करने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मच अधरक लैसन का पेस्ट, एक चम्मच डालेंगे सोय सॉस, एक चमच डालेंगे white vinegar, vinegar की जगा आप चाहें तो नीमू का recipe आड़ कर सकते हैं एक चमच है काली मिर्चों का powder, एक चमच कश्मीरी लाल मिर्चों का powder, आधा चमच नमक एक अंडे की सिर्फ सफेदी हम आड़ करेंगे, चिकन ज्यादा है तो आप पूरा अंडा आड़ कर लीजिए चिकन की कोटिंग के लिए हम डालेंगे आधा कप मैदा और एक चौथाई कप डाल लेते हैं काउन फ्लार सारी चीजों को हमें मिक्स कर लेना है, अब चिकन को और भी ज्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे दो बड़े चमच तेल, तेल कोई भी आप ले सकते हैं एक चौथाई चमच इसमें बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा अट कर लीजिए, इससे चिकन बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होगा फिर से एक बार सारी चीजों को मिक्स करना है, चिकन को ढख देंगे और इसे आदे घंटे के लिए मेरिनेट कर लेते हैं चिकन को मेरिनेट करने के बाद हमें इसे फ्राई कर लेना है, तो तेल को मैंने गरम कर लिया है मीडियूम फ्लेम पर, चिकन के एक एक स्ट्रिप्स इस तरह से उठा कर हम गरम तेल में डाल देंगे 2-3 मिनट के लिए चिकन को इसी तरह से पकने देंगे मीडियूम फ्लेम पर फिर हम इसे पलट लेते हैं दूसरी तरफ से भी अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाय इसके बाद हम चिकन को अलट पलट करते हुए हाइ फ्लेम पर 2-3 मिनट के लिए और पका लेते हैं लास्ट में हाई फ्लेम पर पकाने से चिकन में ज्यादा तेल अबसॉब नहीं होगा तो अब सारे चिकन के पीसे इसी तरह से फ्राइ करके हम निकाल लेंगे चिकन बन कर रेडी हो गया है अब चिकन के लिए एक चटपटी कोटिंग बनाना है जिसके लिए हम आधा कप पहले पानी लेंगे इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉन फ्लार को पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब बागी के सॉसस डालना है जिसमें जाएगा एक चम्मच सोय सॉस दो बड़े चममच डाल लेते हैं टोमाठो सॉस एक चौथे एक धाल लेlai कॉप इसमें शेजवान सॉस डाल लेना है एक बड़े चममच डालेंगे रेड चिली सॉस एक चममच मैसमें कुश्मिरी लाल मिर्चों का पावडर डाल डाल रही हूं दो बड़े चम्मच तेल, मीडियम फ्लेम पर तेल गरम करके हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बारिक चॉप किया हुआ लेसन, एक बड़ा चम्मच बारिक चॉप की हुई अधरक डालते हैं और एक छोटा चम्मच बारिक चॉप की हुई हरे मिर्च डालेंगे, सारी इसके डाल लेना है आदा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं, अब मीडियूम फ्लेम पर प्याज और शिमला मिर्च को चलाते हुए पकाना है, हल्की सी ये नर्म हो जाए, इसके बाद हमें इसमें डाल देना है सॉस जो हमने रेडी किया ह हुआ है, कॉन फ्लार है सॉस में इसलिए हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियूम फ्लेम पर पका लेंगे, अच्छा सा इसमें उबाल आ जाए, इसका कच्छा पन चला जाए, इसके बाद हम इसमें फ्राई किया हुआ सारा चिकन आड़ कर लेते हैं, चिकन डालने के चॉप किये हुए हरी प्यास के पत्ते आड़ करके इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं, बस अब गर्मा गरम क्रिस्पी चिकन को सर्फ कर लेते हैं, इस क्रिस्पी चिकन को सर्फ करने के लिए आपको कोई चटनी या सौसिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चटपटे